दोस्तों, जो मैं आपको आज इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आपके पास कोई फर्जी वाला आधार कार्ड आ जाता है तो आप उसे किस तरह से पहचानेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, फर्जी आधार कार्ड जो है आप बहुत ही ईजी तरीके से पहचान सकते हैं ये फर्जी है या नहीं है। बस आपको कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना होगा, जिससे कि मैं आपको बता दूं, अगर आपको फर्जी आधार कार्ड चेक करना है तो वहाँ पे जो भी आपके डिटेल है वो सारा का सारा मैच करना चाहिए। अगर मैच नहीं करता है तो वो मान लीजिए आपका आधार कार्ड फर्जी। तो इस वीडियो में आप बने रहिए, आपको इसके बारे में सारा डिटेल मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। तो दोस्तों, मेरा नाम है मिथुन कुमार, आप देख रहे हैं MKP good tips. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं, my Aadhaar dot U I D A I dot gov dot in पर जाना पड़ेगा। वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप डायरेक्ट आ सकते हैं। तो चलिए हम इस पेज पे आ चुके हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं साइड में। तो यहाँ पे आपको जो है welcome to my Aadhaar यहाँ पे दिखेगा। तो इस पेज को आपको स्क्रॉल अप करना है और अप करने के बाद यहाँ पे देखिए Verifi आधार का एक ऑप्शन आपको दिया गया है। तो जब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आधार कार्ड नंबर मांगा जाएगा। जिस भी व्यक्ति का आधार कार्ड या उसका फर्जी है या नहीं है चेक करने के लिए, तो सबसे पहले उस व्यक्ति का, उस यूज़र का आपको आधार नंबर यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे आधार नंबर इंटर कर देते हैं। इसके बाद जो आपको कैप्चा दिया गया है, ये कैप्चा को जैसा कैप्चा है उसी तरह से आपको यहाँ पे इंटर करना है। चाहे स्मॉल में है तो स्मॉल में आपको इंटर करना है, जैसे कैपिटल में है तो कैपिटल में आपको इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पे प्रोसीड टू Verifi पे क्लिक कर देना है। और ऐसा करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जेंडर, आपका स्टेट, आपका मोबाइल नंबर सारा कुछ यहाँ पे आ जाएगा। तो इनसे आप मिला सकते हैं कि आपका ये लास्ट का जो मोबाइल नंबर कितना है, आपका स्टेट कौन सा है, तो इन सारे चीज़ आप मिला सकते हैं। तो इस तरह से जो है आप अपने आधार कार्ड को Verifi कर सकते हैं और पहचान कर सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति का आधार कार्ड जो है कार्ड या फर्जी है या सही है। तो इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और बेल आइकन को भी दबा सकते हैं। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी मन में आपका सवाल या सुझाव है तो आप हमें Instagram पे भी पूछ सकते हैं। Instagram का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और डिस्प्ले पे भी आ रहा होगा। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी एक नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।